Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके लिए suji ke Cake ki recipe लेकर आई हूँ, जिसको बनाना बहुत आसान है। जो दिखने में जितना लाजवाब लगता है उतना ही लाजवाब खाने में भी है। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक भगोना ले लिया है। इसमें वन फोर्थ कप मैंने ऑयल डाल दिया है। आप घी भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन अभी मौसम थोड़ा ठंडा है तो मैंने ऑयल यूज़ किया है। फिर उसी कप से हम दही डाल देंगे उसी क्वांटिटी में। फिर आधा कप मैंने यहाँ पाउडर शुगर डाल दी है। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इस तरीके की एक कंसिस्टेंसी हमें मिल जाएगी मिक्स करने के बाद। फिर इसमें हम आधा कप दूध डालेंगे, जितनी चीनी ली है उतना ही दूध डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें Suji हम डालेंगे। Suji को ग्राइंड कर लेना है मिक्सर में और उसका पाउडर बना के ही हमें इसे डालना है। Suji डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, बिल्कुल भी लम्स हमें इसमें नहीं रखने हैं। एकदम लम्स फ्री करने के बाद इसको हम साइड में रख देंगे दस मिनट के लिए, जिसमें Suji अच्छे से फूल जाएगी। फिर एक कुकर लेंगे और कुकर में हम नमक डालेंगे। ये नमक मैंने काफ़ी बार यूज़ कर रखा है। और नमक के ऊपर हम एक इस तरीके का स्टैंड रखेंगे। अगर ऐसा स्टैंड आपके पास ना हो तो आप किसी भी कटोरी को उल्टा करके भी इसमें रख सकते हो। और इसको हम कवर करके दस मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए रख देंगे हाई फ्लेम पे। जब तक ये हीट हो रहा है तब तक मैंने यहाँ एक भगोना ले लिया है। इसमें ऑयल डाल के इसको अच्छे से हम ग्रीस कर लेंगे हाथ से या किसी ब्रश से। ग्रीस कर लेने के बाद इसमें मैंने हाफ़ टेबल स्पून मैदा डाल दिया है और मैदा को पूरे भगोने में अच्छे से कोट कर लेंगे इस तरीके से। बहुत इजीली ये कोट हो जाएगा। पूरी साइड्स को हमें कवर कर लेना है। और 10 मिनट बाद Suji भी अच्छे से फूल चुकी है। इसको हम बढ़िया से मिक्स करेंगे और ये कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है Cake बनाने के लिए। एक पिंच इसमें नमक डाल दिया है, एक पिंच से ज़्यादा नमक नहीं डालना है। उसको मिक्स करके थ्री फोर टेबल स्पून मैंने यहाँ बेकिंग पाउडर लिया है और one four tablespoon baking soda और एक चम्मच इस पर हम दूध डाल के और इसको मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास ये दोनों चीज़ ना हो तो आप इनो का पाउच भी यूज़ कर सकते हो। फिर यहाँ वन फोर्थ कप टूटी फ्रूटी डाल दी है। ये मेरे को थोड़ी कम लगी तो मैंने थोड़ी और डाल दी है। और डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बढ़िया से हमें इसे मिक्स कर लेना है। और अब भगोने में बैटर को ट्रांसफ़र करेंगे। मैदा लगाने से Cake हमारा चिपकता नहीं है, बहुत इजीली निकल जाता है। और ऊपर से इसको हम थोड़ा सा गार्निश कर देंगे टूटी फ्रूटी से। टूटी फ्रूटी की जगह ड्राई फ्रूट्स भी यूज़ कर सकते हैं। दस मिनट बाद कुकर का ढक्कन हटाएंगे और ध्यान से हमें भगोने को रख देना है। इसको मीडियम फ्लेम पे 25 मिनट्स के लिए हमें कुक करना है। आप किसी टूथपिक से चेक भी कर सकते हैं।
और ये 25 मिनट्स हो गए हैं, एकदम बढ़िया से फूल कर तैयार हो गया है Cake. इसको हम अब एक प्लेट पे निकाल लेंगे और प्लेट पे निकालने के बाद मैं आपको काट कर दिखाती हूँ। ये देखिए, काटने से ही आपको इसका स्पॉन्ज पता चल रहा होगा कितना सॉफ्ट बना है ये। और एक एक करके मैंने यहाँ सारे पीसेस तैयार कर लिए हैं और आधे घंटे में ये Cake बनकर तैयार हो जाता है। इसको बनाना बहुत आसान है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को क्लिक ज़रूर कर दें। Thank you.